हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस प्लेटफॉर्म Unlimited Education पे। मेरा नाम है Abhijeet Kumar, owner of this platform. और आज आपका 12 अगस्त है और एस डब्ल्यू आर जोन का आपका साइको टेस्ट हो चुका है, ठीक है। तो आज के क्लास में मैं थोड़ा सा रिव्यू के बारे में बताऊंगा कि कैसा था पेपर, बच्चे कैसा स्कोर किए हैं और कौन-कौन सा सेक्शन पूछा गया था, किस सेक्शन में कितना क्वेश्चन आपका दिया गया है और कितना टाइम आपको मिला था, है ना। तो अभी जो है सो आपका अगस्त लास्ट वीक में एस सी आर का एग्जाम होने वाला है, पैरेलल में आपका एस आर का एग्जाम होने वाला है, डब्ल्यू सी आर का एग्जाम होने वाला है, एस ई सी आर का एग्जाम होने वाला है। इसके अलावा और भी कुछ कुछ जोन है जिसका आपका साइको टेस्ट होने वाला है। और ये सारा का सारा आपका जी डी सी ई है, है ना। तो सेम पैटर्न आपका आएगा, ठीक है। जो पैटर्न इस पे आया है, इस एग्जाम में आया है, सेम पैटर्न आप लोगों के एग्जाम में भी आएगा। तो आप सभी बच्चे इस वीडियो को थोड़ा सा अच्छे से देखो और कोशिश करो अपने जोन वाले बच्चों के साथ इस वीडियो को शेयर करने का। मैंने पहले आपको बताया हुआ है कि आज से कुछ मंथ पहले I think W R का एग्जाम हुआ था, तो वहां पे बहुत सारे स्टूडेंट Unlimited Education से प्रिपरेशन किए थे। तो जब मैंने फीडबैक लिया और वो लोग जो बताए उसी के बेसिस पे मैंने अपना साइको टेस्ट डिजाइन किया, है ना। और आज के एग्जाम से पहले भी मैंने एक वीडियो बना करके आपको बताया हुआ था कि आप लोग फुल टेस्ट 1 से लेकर के 10 तक जरूर से जरूर अटेम्प्ट कर लेना, सेम आपके एग्जाम में यही आएगा और यही आया। मेरा काम है साइको टेस्ट देना, तो 17 टाइप होता है, तो मुझे कंप्लीट पूरा कवर करना होता है, है ना, वर्स्ट कंडीशन के लिए कि अगर कुछ अलग आ जाए तो प्रॉब्लम ना हो। तो 17 में मैं 17 देने का कोशिश करता हूँ, लेकिन आपके एग्जाम में जो 5 आएगा उस पर आपको ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। तो पहले मैं कौन-कौन सा सेक्शन आया उसके बारे में बात कर रहा हूँ और फिर थोड़ा सा आपको पैटर्न भी समझा दूंगा कि एग्जाम का पैटर्न कैसा था और पिक्चर क्वालिटी कैसा था। ये आपका ALP का Whatsapp ग्रुप है, आप लोग अगर ज्वाइन नहीं किए हो तो कर लेना। यहाँ पे भी मैंने भेजा हुआ था स्टूडेंट का स्क्रीनशॉट, ठीक है। यहाँ पे आप लोग पिक्चर पोजीशन देख लो, 60 क्वेश्चन आपका आया था। मैं आपको 6 मिनट में 72 क्वेश्चन का प्रैक्टिस करवाता हूँ, 36 क्वेश्चन और 36 क्वेश्चन दो सेट में, है ना। एग्जाम में आपका 7 मिनट दिया और आपको 60 क्वेश्चन दिया, 30 क्वेश्चन और 30 क्वेश्चन। तो जो स्टूडेंट 6 मिनट में 72 क्वेश्चन का प्रैक्टिस किया है वो स्टूडेंट 7 मिनट में 60 क्वेश्चन कितना आराम से बनाएगा, आप लोग खुद सोचो। ये कौन सा टेस्ट था? ये था आपको पिक्चर पोजीशन टेस्ट। कुछ स्टूडेंट बोलते हैं इसका नाम फिगर प्लेसमेंट टेस्ट, है ना। आज भी मुझे कुछ स्टूडेंट ने मैसेज किया कि सर एग्जाम में फिगर प्लेसमेंट टेस्ट आया था, आपके टेस्ट सीरीज में फिगर प्लेसमेंट टेस्ट है या नहीं? तो इसी का दूसरा नाम है पिक्चर पोजीशन टेस्ट, ठीक है, दोनों आपका सेम है। तो पिक्चर पोजीशन टेस्ट के बारे में आपको पता चला। अब मैं ऑक्टागोनल टेस्ट के बारे में बता देता हूँ। ऑक्टागोनल टेस्ट में, ऑक्टागोनल टेस्ट, इसको कुछ लोग हेक्सागोनल टेस्ट बोलते हैं, लेकिन ये हेक्सागोनल टेस्ट नहीं है, ऑक्टागोनल टेस्ट है, क्योंकि इसमें आपका एट साइड होता है, है ना, ऐसे करके। तो एट साइड है आपका, तो ऑक्टागोनल टेस्ट। इसमें आपका 96 क्वेश्चन था और टाइम आपको मैं 6 मिनट दिया हूँ टेस्ट सीरीज में, लेकिन आपके एग्जाम में इसका टाइम आपका 7 मिनट दिया है ना। तो 6 मिनट पे मैंने आपको प्रैक्टिस करवाया 96 क्वेश्चन, एग्जाम में आपको 7 मिनट मिला, आप आराम से करोगे। और ये भी मैंने आपको पहले बोला था कि 32 क्वेश्चन, 32 क्वेश्चन और 32 क्वेश्चन का आपका सेट है अलग अलग पेज में। मैं अभी आपको टेस्ट सीरीज खोल करके दिखाऊंगा, पहले आप लोग पैटर्न समझो। तो ऑक्टागोनल टेस्ट आपका आया, पिक्चर पोजीशन या फिगर प्लेसमेंट टेस्ट आपका आया। यहाँ पे आपका एक फ्रेंड है, तो ये भी थोड़ा सा देख लो। आपका क्या आया था, ट्रैक मेमोरी, मेमोरी टेस्ट में आपका ट्रैक मेमोरी टेस्ट आया था और इसमें आपको 12 मिनट मिला था, मतलब तीन मिनट का आपका सेट था, तीन मिनट मेमोरी पेज, तीन मिनट क्वेश्चन पेज, फिर अगला सेट का तीन मिनट मेमोरी पेज, तीन मिनट क्वेश्चन पेज। तो ट्रैक मेमोरी में आपका 12 मिनट मिला, तो ये आपको समझ में आया। क्लॉक टेस्ट जो होता है ना, जिसको वॉच टेबल टेस्ट बोलते हो, ये आपको मैंने बताया हुआ है कि आपको 20 क्वेश्चन आता है और 10 मिनट का टाइम। लेकिन इसमें थोड़ा सा चेंज क्या किया था कि आप लोग जो प्रैक्टिस करते हो तो एक फिगर पे 10 क्वेश्चन और एक फिगर पे 10 क्वेश्चन ऐसे प्रैक्टिस करते हो, है ना। लेकिन एग्जाम में आपका एक फिगर पे ही 20 क्वेश्चन था, तो ये आपको समझ में आया। क्लॉक टेस्ट में या वॉच टेबल टेस्ट में एक फिगर पे आपका 20 क्वेश्चन है। ये टेस्ट सीरीज भी मैंने आपको दिया हुआ है। मैं बार बार बोलता हूँ, दिन रात का काम है मेरा साइको टेस्ट। अभी के टाइम पे ऑल इंडिया नंबर वन प्लेटफॉर्म है। वेबसाइट प्लस ऐप दोनों आपको मिलता है, full test plus sectional test दोनों मिलता है। हर एक टेस्ट आप नौ बार अटेम्प्ट कर सकते हो। अटेम्प्ट कम पड़ गया तो मैं उसको नौ से पंद्रह, पंद्रह से पच्चीस, पच्चीस से पचास कर सकता हूँ। Unlimited Education पे जो स्टूडेंट आ गया उसका प्रैक्टिस में कभी कोई कमी नहीं होगा। वो ये कभी नहीं बोल सकता है कि सर मेरा अटेम्प्ट खत्म हो गया, प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे हैं। और मैं कभी ये नहीं बोलूँगा जो फिर से कोर्स लो या किसी और प्लेटफॉर्म से कोर्स लो।
उसी कोर्स में मैं न्यू टेस्ट डाल दूंगा या अटेम्प्ट इंक्रीज करूंगा या आपका हिस्ट्री क्लियर करके आपका सारा टेस्ट नया करूंगा, कुछ भी करूंगा, लेकिन आपको प्रैक्टिस करना है। तो Unlimited Education पे प्रैक्टिस करने के बारे में आपको नहीं सोचना है, बस एक ही कंडीशन है, आपको शेयर नहीं करना है किसी और के साथ, क्योंकि वो अगर हुआ और सिस्टम ब्लॉक हुआ तो मैं जानबूझ के छोड़ दूंगा। तो आप पेमेंट करते हो या आप पैसा लगाते हो तो आप खुद के प्रैक्टिस के लिए जितना मन है उतना करो, कोई दिक्कत नहीं है। ब्रिक टेस्ट में आपको जैसा मैंने बताया 50 क्वेश्चन, 5 मिनट, 10 फिगर, एक फिगर पे 5 क्वेश्चन। बाकी आपका पिक्चर प्लेसमेंट समझ में आया, हेक्सागोनल, यहाँ पे देखो ये हेक्सागोनल दिखा है ना, तो हेक्सागोनल या ऑक्टागोनल, ठीक है, तो ये आपको समझ में आया, ठीक है। कुछ लोग हेक्सागोनल बोलते हैं लेकिन आपका ऑक्टागोनल आता है, बाकी सब कुछ सेम ही है। हेक्सागोनल भी मैंने दिया हुआ है, ऑक्टागोनल भी मैंने दिया हुआ है। अब मैं थोड़ा सा आपको फॉर्मेट दिखाता हूँ कि वॉच टेबल टेस्ट में कैसे आया था आपका एक फिगर पे 20 क्वेश्चन। ट्रैक मेमोरी टेस्ट में थोड़ा सा क्वालिटी इशू है और लगभग मुझे 20-25 स्टूडेंट मैसेज किए हैं कि सर ट्रैक मेमोरी में क्वालिटी काफ़ी डाउन था, मतलब इमेज ब्लर था, स्टेशन का नाम ब्लर था, ठीक से दिख नहीं रहा था। तो अब मैं आपको वो सब अच्छे से एक बार समझा देता हूँ। आप लोग टेस्ट सीरीज में जाते हो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे ना इस पे क्लिक करके आप लोग प्ले स्टोर से ऐप भी डाउनलोड कर लेना, ठीक है। इस ऐप को आप लोग डाउनलोड कर लेना। यहाँ पे ALP में जब जाते हो तो पहले मैं आपको सेक्शनल दिखाता हूँ। इसमें वॉच टेबल टेस्ट, ऊपर में टेबल टेस्ट है 25 और उसके बाद आपका वॉच टेबल टेस्ट है। तो वॉच टेबल टेस्ट एक ओपन करते हैं, थोड़ा सा अच्छे से समझना। यहाँ पे एक फिगर पे 20 क्वेश्चन आपका आता है। देखो मैंने आपको वॉच टेबल टेस्ट 1 ऐसा ही दिया हुआ है, एक फिगर पे आपका 20 क्वेश्चन, और ये थोड़ा सा एग्जाम में स्क्रोलिंग था, मतलब ध्यान से समझना, मतलब एक क्वेश्चन को पढ़ने के लिए आपको स्क्रॉल करना पड़ेगा, है ना, ऐसे करके यहाँ तक था आपका क्वेश्चन और उसके बाद था आपका ऑप्शन। तो इस पे आपको प्रैक्टिस करना है, क्लियर है, ये आपको समझ में आया। मैं आपका यहाँ पे वॉच टेबल टेस्ट 9 ओपन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देखो ऐसे, तो यहाँ पे एक फिगर पे 10 क्वेश्चन है और दूसरा फिगर पे आपका 10 क्वेश्चन है, लेकिन आपके एग्जाम में क्या हुआ है, एक फिगर पे आपको 20 क्वेश्चन दिया हुआ है। ऐसे करके नीचे जाओगे आपका 20 क्वेश्चन और इस तरह से आपका स्क्रोलिंग, ठीक है। तो ये आपको समझ में आया। अब मैं थोड़ा सा आपको पिक्चर पोजीशन टेस्ट दिखा देता हूँ। पावर ऑफ ऑब्जर्वेशन टेस्ट में इसी को फिगर प्लेसमेंट टेस्ट बोलते हैं। तो इसको स्टार्ट करते हैं, पिक्चर पोजीशन टेस्ट 1। यहाँ पे आपका साठ क्वेश्चन आया था, तीस तीस क्वेश्चन का आपका दो सेट। तो ये छः मिनट है ना, आपको सात मिनट दिया गया था और यहाँ पे मैंने छत्तीस छत्तीस दिया हुआ है तो आपको तीस तीस है। तो एक सेट आपका ये है, सेव है नेक्स्ट पे क्लिक करोगे, एक सेट आपका ये है। ठीक है, इतना आपको समझ में आया। इसी तरह से परसेप्चुअल स्पीड टेस्ट में आपका ओक्टागोनल टेस्ट आया था। ओक्टागोनल टेस्ट दिखा देता हूँ, छियानवे क्वेश्चन सात मिनट और आपका जो है सो इस तरह से आपका आया था। बत्तीस क्वेश्चन, बत्तीस क्वेश्चन और बत्तीस क्वेश्चन का तीन सेट। ठीक है, और मेमोरी टेस्ट में आपका ट्रैक मेमोरी आया था। तो उम्मीद करता हूँ आपको इतना समझ में आ गया। अब मैं थोड़ा सा आप लोगों को कट ऑफ के बारे में बता देता हूँ। आपका फर्स्ट सेक्शन जो था वो ट्रैक मेमोरी टेस्ट था। और देखो Unlimited Education के टेस्ट सीरीज में ना सारे बच्चे सीरियस होके टेस्ट का प्रैक्टिस करते हैं, तो यहाँ पे अच्छा स्कोर आता है। वहाँ पे क्या होता है ना, यहाँ पे एवरेज स्कोर अच्छा चला जाता है क्योंकि सब लोग सीरियस तैयारी करते हैं। वहाँ पे सब बच्चे एक साथ टेस्ट देते हैं, है ना, सब लोग अलग अलग प्लेटफॉर्म वाले बच्चे, कुछ लोग पास सिस्टम पे प्रैक्टिस करते हैं, कुछ लोग करते ही नहीं हैं, कुछ लोग ऑफलाइन में जाके करते हैं, कुछ लोग दूसरे प्लेटफॉर्म पे करते हैं। तो यहाँ पे मिक्स होके सब लोग देते हैं। इस कंडीशन में क्या होगा, आपका एवरेज स्कोर कम होगा। ठीक है, तो मुझे लगभग बीस पच्चीस लोग मैसेज किए होंगे, है ना। तो जैसे किसी का सत्रह आया, किसी का अठारह आया, किसी ने बीस बनाया, किसी ने चौबीस में चौबीस बनाया, किसी ने तेईस बनाया, किसी ने पंद्रह बनाया, ऐसे करके आपका अटेम्प्ट हुआ है। और हो सकता है किसी ने इससे भी कम बनाया हो। टेस्ट सीरीज में मैं आप लोगों को 18 कट ऑफ दिखाता हूँ आउट ऑफ 24। लेकिन यहाँ पे अगर आप लोगों का स्कोर 15 प्लस है, 14 प्लस 15 प्लस है, तो आप लोग सेफ जोन में हो, आप लोग ये सेक्शन क्वालिफाई कर जाओगे। टी स्कोर का फॉर्मूला आप लोगों को पता होगा, 50 प्लस 10 गुने आपका स्कोर माइनस एवरेज स्कोर बट्टे स्टैंडर्ड डेविएशन होता है, है ना। और पास होने के लिए टी स्कोर 42 या 42 से ज़्यादा होना चाहिए, 42% नहीं। मार्केट में कुछ टीचर गलत बता देते हैं कि Brick Test में 50 क्वेश्चन है, 42% 21 क्वेश्चन सही करोगे पास कर जाओगे। गलत, ये कंसेप्ट गलत है। ये टी स्कोर का फॉर्मूला होता है, टी स्कोर मैक्सिमम आपका 80 तक होता है। तो आप जो ये एवरेज स्कोर लाओगे वो यहाँ पे आपका बैठेगा और आपका स्कोर यहाँ पे बैठेगा और फिर स्टैंडर्ड डेविएशन निकलेगा, उसके बाद इस फार्मूला में बैठेगा और उसके बाद आएगा जैसे 43।
55, 72 जो भी है, तो ये 42 से ज़्यादा है, 42 से ज़्यादा है तो आप पास करोगे। साइको टेस्ट में ये पांचों सेक्शन में आपको 42 से ज़्यादा लाना पड़ेगा। तो ट्रैक मेमोरी टेस्ट में ये अगर है आपका स्कोर तो आप लोग रिलैक्स रहो। देखो फ्रेश वैकेंसी जो होता है ना उसमें काफ़ी बच्चे होते हैं। जैसे आपका 500 प्लस सीट है, 8 गुना का सिलेक्शन होता है साइको टेस्ट में, तो लगभग 4000 बच्चे फ्रेश वैकेंसी में देंगे। लेकिन यहाँ पे 800 प्लस बच्चे ही है 500 सीट के लिए। जितने भी लोग Unlimited Education से प्रैक्टिस किए हो ना, अगर आप अच्छा से प्रैक्टिस किए होगे तो आज के बाद आप लोग आराम से जॉब करो, रिजल्ट आएगा, आपका सिलेक्शन फिक्स है। चलो इसके बाद मैं बात करता हूँ आपका अगला सेक्शन जो कि आपका वॉच टेबल टेस्ट है। वॉच टेबल टेस्ट, इसमें भी आपको 10 मिनट मिला था और आपको 20 क्वेश्चन मिला था। इसमें जिसका भी स्कोर 14 प्लस है या 13 प्लस है, आप सभी लोग सेलेक्ट हो जाओगे, ठीक है। वैसे सब लोग 15 प्लस 16 प्लस ही ला रहे होंगे। इसके बाद आपका ब्रिक टेस्ट है। ब्रिक टेस्ट में मैं आप लोगों को कट ऑफ 42 दिखाता हूं अपने टेस्ट सीरीज में, लेकिन जिसका 35 प्लस 38 प्लस है ना, आप लोग ये सेक्शन क्वालिफाई कर जाओगे। वैसे Unlimited Education का अभी तक जो मैंने देखा है, maximum student full out of full 50 out of 50 attempt किए हुए हैं और 40 प्लस 45 प्लस तो ऐसे सबका आ रहा है, फिर भी आपका ये कट ऑफ जाएगा। इसके बाद आपका पिक्चर पोजीशन टेस्ट जो है, पिक्चर पोजीशन या फिगर प्लेसमेंट, तो इसमें मैं 72 में आप लोगों को कट ऑफ 56 दिखाता हूँ। यहाँ पे तो 60 ही क्वेश्चन था, ऊपर से टाइम भी आपका 1 मिनट ज़्यादा मिला। तो इसमें अगर 60 क्वेश्चन में अगर आप लोग 42 प्लस 45 प्लस स्कोर कर दिए हो तो आप लोग सेफ जोन में हो। साइको टेस्ट में निगेटिव होता नहीं है, एक्यूरेसी का कोई रोल होता नहीं है, तो सब लोग जो है सो पूरा का पूरा मार के ही आए होंगे, सिंपल सी बात है, है ना। तो जैसे 42 बनाए हो, 60 में 42 बनाए हो और मान कर चलो 18 आपका बच गया, आप ए बी सी डी टिक मार दिए, 2 4 5 वहां भी तो सही होगा ना, क्योंकि साइको टेस्ट में एक्यूरेसी का कोई रोल नहीं होता है। ऑक्टागोनल टेस्ट थोड़ा सा आसान होता है, टाइम भी आपको ज़्यादा मिला था, तो इसमें 80 प्लस 78 प्लस 75 प्लस अगर आप लोग बनाए हुए हो तो आप लोग सेफ जोन में हो। और जिसका साइको टेस्ट काफ़ी अच्छा गया है तो आप लोगों के लिए तो काफ़ी बढ़िया बात है, क्योंकि 30% आपका वेटेज भी है। तो अगर रिटर्न एग्जाम में आप अपने दोस्त से 10-20 रैंक पीछे हो या एक डेढ़ नंबर दो नंबर पीछे हो, तो इस एग्जाम में अच्छा करके आप उसको पीछे कर सकते हो, तो ये आपके लिए काफ़ी बढ़िया बात है। बाकी अदर जोन वाले जितने बच्चे इस वीडियो को अभी तक देख रहे हो, अगर Unlimited Education का साइको टेस्ट आपको चाहिए तो आप लोग ये कोड यूज कर लेना, U E A two fifty. सब लोग स्टार्टिंग में देते हैं, मैं लास्ट में देता हूँ। कारण है यहाँ तक जो बच्चे देख रहे हो ये सीरियस बच्चे हो। इस कोड को अप्लाई करना आपका 250 कम हो जाएगा, चौदह सौ उनचास है ना, तो माइनस दो सौ पचास करोगे ग्यारह सौ निन्यानवे आपका हो जाएगा। और कुछ लोग मुझे मैसेज करते हैं सर इसमें फुल मिलेगा या सेक्शनल मिलेगा, ऐसा तो नहीं है कि डिस्काउंट हुआ तो वैलिडिटी कम हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। Unlimited Education पे single course for all student, तो जो है वो सबके लिए सेम है। सारा सेक्शनल, सारा फुल, सारा वीडियोज लेक्चर, एक साल का वैलिडिटी, सब कुछ। जितना प्रैक्टिस करना है एग्जाम डेट तक करो। आज जिसका भी एग्जाम हो गया है होप फॉर द बेस्ट, और जिसका एग्जाम होने वाला है आप लोग ईमानदारी से अच्छे से कोशिश करना लैपटॉप पे माउस के हेल्प से प्रैक्टिस करने का। तब तक आप लोग अच्छे से रहो, मन से एग्जाम का तैयारी करते रहो। जिसका हो चुका है आप लोग रिलैक्स होकर जॉब करो। जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन मुझे मैसेज करना। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना। Bye, thank you.